ओ फक, ये साबुन है या डिटर्जेंट पाउडर? ये वाला साबुन तो मैं बचपन से यूज़ कर रहा था। तो बाबा रामदेव जी का जो ये सोप है, आप इसको कपड़े धोने में यूज़ कर लीजिए। Hey guys, what's up, welcome back to my YouTube channel. I am Ankit. So आज की इस वीडियो में मैं लेकर के आया हूँ कुछ ऐसे सोप्स एंड कुछ ऐसे बॉडी वॉशेस जो कि इंडिया में हैं, बहुत ज़्यादा फेमस हैं और हम लोग इनको एवरीडे यूज़ करते हैं। समर्स में तो स्पेशली दो दो बार यूज़ करते हैं। तो मैंने कुछ total twelve soaps and body washes उठाए हैं जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हैं और आज हम लोग टेस्ट करेंगे कि क्या इनका पीएच लेवल हमारे शरीर के लिए सूटेबल है या नहीं। So if you are interested in this topic, make sure you watch this video till the end. Like कर दीजिए इस वीडियो को, subscribe to my channel and let's get started. तो सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि हमारी स्किन का पीएच लेवल कितना होता है। हमारी जो ओवरऑल शरीर का पीएच लेवल होता है वो होता है फाइव पॉइंट फोर से फाइव पॉइंट नाइन के बीच में। इस पीएच लेवल की अगर स्किन है तो इसका मतलब है हमारी स्किन हेल्दी है और उसके ऊपर जब हम लोग ये बॉडी वॉशेज और ये सोप्स लगाते हैं तो वो उस पीएच लेवल को इम्बैलेंस कर देते हैं, जिसकी वजह से हमें इचिंग, रैशेज, छोटे छोटे दाने हो जाते हैं। कई कई बार स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, तो इसी वजह से होती है क्योंकि वो शायद हमारी स्किन के पीएच लेवल को इम्बैलेंस कर देते हैं। तो आइडल सोप का पीएच बैलेंस होना चाहिए फ्रॉम फाइव टू सेवन के बीच का। अगर इससे ज़्यादा है तो भी खराब है, इससे कम है तो भी खराब है। तो मैं फिर से वही पीएच स्ट्रिप यूज करने वाला हूँ जो कि हमने पिछले दो वीडियोज में यूज करी है एंड we know that कि ये पीएच स्ट्रिप अच्छे से वर्क करती है। So without wasting much time, let's try. तो सबसे पहले हम ट्राई करते हैं ये मार्गो सोप जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है। I think काफ़ी ज़्यादा लोग इसको यूज़ करते हैं, मेरे घर में ये अभी तक आता है। मैं क्या करूँगा कि उसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालूंगा जिससे कि ये थोड़ा सा गीला हो जाए और उसके ऊपर मैं डायरेक्टली पीएच स्ट्रिप रखूँगा। ये मैंने खोला मार्गो सोप, अब इसमें डाल रहा हूँ मैं थोड़ा सा पानी और इसको थोड़ा सा रब करूँगा जिससे कि ये थोड़ा सा गीला हो जाए। अब मैं इसमें डालूंगा pH strip. Oh my god, ये तो पूरी तरह से कलर चेंज हो गया इसका। So you guys can see कि इसका पीएच लेवल आ रहा है नाइन के आसपास। ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। अगर आप इससे नहाएंगे तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई और इचिंग हो सकती है, आपको छोटे छोटे दाने हो सकते हैं, बहुत अनकंफर्टेबल कर सकता है। So never ever use Margo soap. तो ये सोप तो बुरी तरह से फेल हुआ है। अब बारी है पियर्स के इस सोप की, जो कि मैं काफ़ी सालों से यूज़ करता हूँ। मैंने बचपन में इससे बहुत नहाया है, आप सच्चाई जानते हैं इसकी। ये मैंने पियर्स सोप डाल दिया है, अब मैं इसको थोड़ा सा गीला कर रहा हूँ। अब ये रही पीएच स्ट्रिप। ओ गॉड, ये भी बहुत बुरी तरह चेंज हुआ है इसका कलर भी। इसका तो कलर एग्जैक्टली टेन के आसपास जा रहा है, जो कि बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। तो गाइज ये है पियर्स, जो कि मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा था और मुझे ऐसा लगता था कि बेस्ट सोप है क्योंकि इतना एक्सपेंसिव भी आता है। एटी सिक्स रुपीज़ का एक बाथिंग सोप है। एटी सिक्स रुपीज़ खर्च करके इससे नहाने से बेटर है कि मैं डिटर्जेंट साबुन से ही नहा लूँ जो कि बीस रुपए का मिलता है, क्योंकि उसका इफेक्ट भी सेम ही होगा। So this is totally fail. Pears soap बहुत बुरी तरह फेल हुआ है। अब आ रही है मेडिमिक्स सोप की, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है आजकल। बोला जाता है कि it's Ayurvedic soap और इससे सारे जर्म्स, बैक्टीरिया सब किल हो जाते हैं। आप सच्चाई जानते हैं।
खुशबू तो बहुत ही अच्छी है। सो, ये रहा मेडिमिक्स सोप और ये मैंने डाला पानी इसके ऊपर। अब ये गई पीएच स्ट्रिप इसके अंदर। थैंकफुली ये बहुत ज़्यादा डार्क नहीं हुई है, बट let's see. But ये भी गाइज आठ और नौ के बीच की ही लग रही है, ये भी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, मतलब कि पाँच और सात के बीच में नहीं आ रही है। सो, ये भी जो आयुर्वेदिक क्लेम करता है, I don't think so कि आयुर्वेदिक है, क्योंकि ये आपकी स्किन को तो बुरी तरह से डैमेज कर ही रहा है। आठ तक भी होता तो भी मैं समझ जाता, बट ये आठ और नौ के बीच में जा रहा है, तो I won't recommend you कि आप इससे भी नहाइए। तो अब तक हमने तीन सोप्स टेस्ट करे हैं और तीनों के तीनों बुरी तरह से फेल हुए हैं। अब बारी है सिंथॉल की, जो कि बहुत पुराना सोप है। I think जब मैं बहुत छोटा सा था मेरे डैडी लेकर के आते थे और हम लोग इससे नहाते थे। तो अभी भी इसकी पैकेजिंग वैसी ही लग रही है, पुरानी ओल्ड स्कूल टाइप की। Let's try कि ये पास होता है या नहीं। तो मैंने इसको यहाँ पे गीला कर लिया है, बहुत अच्छे से घुल तो गया है। अब ये गई पीएच स्ट्रिप इसके अंदर। ओह शिट, ये भी बहुत बुरी तरह फेल हो रहा है और ये भी आ रहा है अराउंड नाइन के आसपास। सो, चौथा सोप जो कि सिंथॉल था, ये भी बुरी तरह से फेल हुआ है। I think हमें इसे नहाना तो नहीं चाहिए, टॉयलेट के बाहर रखा होता है ये सोप, इससे हम लोग हाथ वॉश करते हैं, तो I think ये उसी के ही काम आएगा। अब बारी है खादी के इस सोप की, जो कि मैं तो यूज़ करता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हो सकती, क्योंकि खादी is the brand जिसको हम लोग बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। So let's test this one. So ये रहा सोप और इसके ऊपर डाला मैंने पानी और ये गया पीएच स्ट्रिप इसके अंदर। तो ये जो इसका पीएच लेवल है ये सेवन टू एट के बीच में है। तो गाइस खादी का जो ये सोप है इसका पीएच लेवल आ रहा है सात से आठ के बीच में, थोड़ा सा आउट ऑफ स्कोप है, बट फिर भी हम इससे मैनेज कर सकते हैं, नहा सकते हैं। ये आपकी स्किन को इतनी बुरी तरह से डैमेज तो नहीं करेगा। Next one is Dove. ये बहुत महंगा सोप है, ये मुझे पड़ा था सेवेंटी रुपीज का। So let's test this one, क्योंकि इसके एड्स तो बहुत ज़्यादा आते हैं टीवी में, पैकेजिंग तो बहुत अच्छी है। ये रहा सोप हमारा और ये गया पानी इसके ऊपर और ये गया पीएच स्ट्रिप इसके अंदर। ओह my God, इसका तो कुछ भी चेंज नहीं हुआ। इसका तो पीएच लेवल पाँच के ही पास है और ये एकदम आइडल है आपकी स्किन के लिए। सो, हमें हमारा पहला बेदिंग सोप मिल गया है which is Dove. इसका पीएच लेवल एकदम आइडल है, इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है, पाँच ही है और ये आपकी स्किन के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। इससे नहाएंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। I think कि अब थोड़े पैसे खर्च करने पड़ेंगे और हमेशा मुझे इसी से ही नहाना पड़ेगा। मुझे इससे पहले लग रहा था कि शायद मेरे पानी में प्रॉब्लम है या फिर पीएच स्ट्रिप में प्रॉब्लम है, क्योंकि सारे ही सोप बुरी तरह फेल हो रहे हैं। बट now I feel कि येस, जो है रियलिटी वही दिखाता है ये, इसके अलावा और कुछ भी नहीं दिखाता। अब बारी है पतंजलि के नीम सोप की, जो कि बाबा रामदेव बहुत ज़्यादा प्रचार करते हैं कि बहुत अच्छा है, नहाइए इससे और सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी। Let's see ये कितना पास होता है और कितना फेल होता है। सो, ये रहा पतंजलि का सोप और ये गया पानी इसके ऊपर। अब मैं थोड़ा सा इसको रब करता हूँ और ये गई पीएच स्ट्रिप इसके ऊपर।
बाप रे बाबा रामदेव जी, क्या किससे नहाने के लिए बोल रहे हो आप, डिटर्जेंट सोप से? You guys can see कि इसका तो बिल्कुल दस के ऊपर ही जा रहा है, मतलब कि दस भी इसने बुरी तरह से क्रॉस किया हुआ है। तो बाबा रामदेव जी का जो ये सोप है इससे आपको बिल्कुल नहीं नहाना चाहिए। In fact I would suggest कि आप इसको कपड़े धोने में यूज़ कर लीजिए। पतंजलि का सोप मेरे पापा बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, I am gonna stop him by using this one. अब बारी है आयुष के इस सोप की, जो कि मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी अच्छा होगा क्योंकि इसके जो फेस वॉशेज हैं और शैम्पूज हैं वो तो अच्छे हैं, but I am not sure कि सोप्स की क्या रियलिटी है। Let's test this one. ये गया सोप और इसके ऊपर ये गया पानी और ये रहा litmus paper. Oh my god, बहुत बुरी तरह चेंज हुआ है। I was really not expecting this one कि ये इतनी बुरी तरह फेल होगा। मुझे सच में नहीं लग रहा था कि आयुष का भी साबुन फेल होगा। I think company के हर प्रोडक्ट पे ट्रस्ट करना भी बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। अगर किसी का शैम्पू या फेस वॉश अच्छा है तो ज़रूरी नहीं है कि उसका साबुन भी अच्छा हो, क्योंकि ये तो बहुत बुरी तरह फेल हुआ है। आ गए हैं हम लास्ट सोप पे, which is lux का सॉफ्ट ग्लो। ये वाला बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं, I am damn sure, क्योंकि बड़े बड़े फिल्म स्टार्स इस ब्रांड को सपोर्ट करते हैं, प्रमोट करते हैं। So let's test the reality. So ये रहा सोप, अब ये गया इसके ऊपर पानी, अब ये गया पीएच स्ट्रिप इसके ऊपर। बाप रे, बहुत बुरी तरह ये फेल हुआ है। इसका भी पीएच अराउंड टेन के पास आ ही रहा है। सो, लक्स का भी नौ और दस के बीच में आ रहा है, which is not good at all. इतने सारे जो सुपरस्टार्स हैं, शाहरुख खान भी इसको प्रमोट करते हैं। I am really highly disappointed क्योंकि लक्स एक ऐसा ब्रांड है जो कि I think काफ़ी सारे लोग यूज़ करते हैं। तो ये तो थे हमारे सोप्स। अब बारी है हमारे बॉडी वॉशेस की। तो मैंने यहाँ पे तीन बॉडी वॉशेस सिलेक्ट करे हैं। तो फर्स्ट वन is biotique का बायो एप्रिकॉट। ये वाला बॉडी वॉश मैंने यूज़ किया था काफ़ी टाइम पहले, बट मेरे पास ये पड़ा हुआ था छोटा सा, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसको भी टेस्ट करा जाए। So let's try. तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी लिया है जिससे कि अच्छे से ब्लेंड हो जाए, और मैं इसको डाल रहा हूँ यहाँ पे। Now I am gonna mix it. और ये गई पीएच स्ट्रिप इसके अंदर। व्हाट, ये तो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ। इसका तो पीएच आराम से पाँच के पास ही आ रहा है। सो I think biotique का बॉडी वॉश बहुत ज़्यादा अच्छा है, पाँच पीएच लेवल आ रहा है, which I think is good for your skin. Next one is Lux का बॉडी वॉश। ये वाला मैंने अभी रिसेंटली खरीदा है and I was super excited to use this one क्योंकि इसकी फ्रेग्रेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है। So let's test. तो यहाँ पे मैंने पानी ले लिया है और ये गया लक्स का बॉडी वॉश इसके अंदर, और ये गया स्ट्रिप इसके अंदर। ये भी चेंज नहीं हुआ है, सो, यानी कि ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। सो गाइज, लक्स का सोप तो बिल्कुल भी नहीं अच्छा था, लेकिन लक्स का बॉडी वॉश अच्छा है। I think इन्होंने बॉडी वॉश में बहुत ज़्यादा रिसर्च करी है और उसके बाद ये बनाया है। सो सोप आप मत यूज़ करना, बट बॉडी वॉश तो आप यूज़ कर भी सकते हो and it's very affordable also. Ninety nine rupees में आपको ये मिल जाएगा। Next body wash is the Body Shop का मोरिंगा बॉडी वॉश, जो कि मेरा फेवरेट है, मतलब कि मैं इसको काफ़ी सालों से यूज़ कर रहा हूँ। I love the fragrance, so let's test this one. So ये है पानी और ये गया इसके अंदर बॉडी वॉश और ये गया पीएच स्ट्रिप इसके अंदर।
अरे वाह, बॉडी वॉश सारे अच्छे निकल रहे हैं। Thank God कि मेरा ये बॉडी वॉश फेल नहीं हुआ, मैं इसको यूज़ करूँगा। तो गाइस ये थी रियलिटी हमारे इंडियन सोप्स की और बॉडी वॉशेस की, जो कि हम लोग ब्लाइंडली ले लेते हैं एड देख करके, या कोई भी हमें सेलिब्रिटी सजेस्ट करता है हम यूज़ कर लेते हैं। बट उनको यूज़ करने से पहले हमें उनकी सच्चाई जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि समर्स आ रहे हैं और हमें नहाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो मैंने सोचा कि एकदम परफेक्ट टाइम है सोप्स और बॉडी वॉशेस को टेस्ट करने का। तो हमें हमारे सारे बॉडी वॉशेस मिल गए हैं, सोप्स मिल गए हैं जो कि हमारी स्किन के लिए बेस्ट है, और कौन से सोप्स हमें अवॉइड करने हैं वो भी पता चल गया है। So that's it for today's video. आप कौन सा बॉडी वॉश या सोप यूज़ करते थे जो कि फेल हुआ है, let me know in the comment section. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, subscribe to my channel and I will see you in my next video. Till then bye.